सेकंड पार्ट में सिंप्लीफाई करना इसको। एट्थ क्वेश्चन का सेकंड पार्ट क्या वैल्यू दे रखी है, tangent of 90 minus theta, secant of 180 minus theta और multiply sine of minus theta upon नीचे वैल्यू है sine of 180 plus theta multiply cot of 360 minus theta into cosecant of 90 plus theta. ये वैल्यू दे रखी है, इनको हमें सिंप्लीफाई करना है। देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले टेंजेंट 90 पे चेंज होगा, टेंजेंट किस में चेंज होगा, कोट में। 90 माइनस 90 में से माइनस करेंगे कुछ तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, तो ये क्या आ जाएगा, प्लस का कोट थीटा। अब इसको सोल्व करते हैं, सीकेंट ऑफ 180, 180 पे नो चेंज, सीकेंट क्या रहेगा, सीकेंट 180 माइनस 180 में से कुछ माइनस करेंगे सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में सीकेंट क्या होता है, नेगेटिव, तो ये क्या आएगा, माइनस का सीकेंट थीटा, तो माइनस आगे लगा देंगे secant theta. Sine of minus theta क्या होता है, माइनस साइन थीटा, तो अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और ये आ जाएगा sine theta upon sine 180 plus theta, 180 पे नो चेंज, साइन का साइन 180 प्लस, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, नेगेटिव, तो माइनस आएगा ये माइनस साइन थीटा। अब cot of 360 minus theta, तो कोट 360 पे नो चेंज, कोट का क्या रहेगा, कोट 360 माइनस 360 में से कुछ माइनस करेंगे फोर्थ क्वाड्रेंट में, कोट क्या होता है, नेगेटिव, तो ये माइनस माइनस फिर से क्या हो जाएगा, प्लस, और ये आ जाएगा कोट थीटा। कोसिकेंट, कोसिकेंट को हम क्या लिखेंगे, कोसिकेंट 90, 90 पे क्या होगा, ये चेंज होगा। कोसिकेंट किस में चेंज होता है, सीकेंट में, तो सीकेंट और 90 प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में कोसिकेंट पॉजिटिव, तो ये आ जाएगा सीकेंट थीटा। कोट से कोट कैंसिल, सीकेंट से सीकेंट, साइन से साइन, क्या आ जाएगा ये 1, ये आ जाएगा इसका आंसर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हमें शो करना है, इस वैल्यू को कोट थीटा के इक्वल प्रूव करना है। तो देखो कैसे करेंगे हम, नाइन्थ क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड हमें दे रखी है sine of 90 plus theta upon cos of 90 minus theta plus Tangent of 180 plus theta upon cot of 90 plus theta, और प्लस में दे रखा है cos of 90 plus theta upon sine of minus theta. ये वैल्यू दे रखी है, इसको सोल्व करके हमें कोट थीटा के इक्वल प्रूव करना। देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले sine of 90 plus theta, 90 पे चेंज होगा, साइन किसमें चेंज होगा, कोस में। 90 प्लस 90 में कुछ ऐड करेंगे, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, तो ये आएगा प्लस का cos theta upon cos 90। Cos 90 पे चेंज होगा, कोस किसमें चेंज होगा, साइन में। 90 माइनस फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं तो ये भी प्लस का sine theta plus tangent of 180 minus 180 पे नो चेंज, टेंजेंट का क्या रहेगा टेंजेंट, 180 प्लस 180 में कुछ ऐड करेंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में टेंजेंट पॉजिटिव तो यह आएगा tangent theta upon cot 90 plus theta, तो 90 पे नो चेंज, कोट का क्या रहेगा 90 पे चेंज, कोट किसमें चेंज होगा टेंजेंट में, कोट आ जाएगा टेंजेंट में। 90 प्लस 90 में कुछ ऐड करेंगे तो 90 में ऐड करेंगे तो सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में कोट क्या होता है नेगेटिव, तो यहाँ पे माइनस का साइन और ये आ जाएगा टेंजेंट थीटा प्लस कोस 90 पे चेंज होगा, कोस किसमें चेंज होगा साइन में, 90 प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में कोस नेगेटिव तो ये आएगा minus sine theta upon sine of minus theta. Sine of minus theta क्या होता है माइनस साइन थीटा, ठीक है। अब इनको सोल्व करते हैं, कोस बाई साइन क्या बन जाएगा cot theta, cos by sine तो आ जाएगा कोट थीटा, और ये टेंजेंट से टेंजेंट कैंसिल, माइनस वन आएगा, साइन से साइन कैंसिल, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का वन, वन से वन कैंसिल, किसके इक्वल आ जाएगा ये कोट थीटा के इक्वल। यही हमें प्रूव करना था, यही थी हमारी राइट हैंड साइड। अब देखो इसका सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में क्या दे रखा है, देखो इस वैल्यू को हमें टू के इक्वल प्रूव करना, तो देखो करते हैं, हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे, तो लेफ्ट हैंड साइड में हमें क्या दे रखा है cosecant of 90 plus theta plus cot of 90 plus theta upon नीचे वैल्यू है cosecant of 90 minus theta plus tangent of 180 minus theta plus tangent of 180 plus theta plus secant of 180 minus theta upon नीचे वैल्यू दे रखी है tangent of 360 plus theta minus secant of minus theta. इसको हमें किसके इक्वल प्रूव करना है, 2 के इक्वल। तो देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को हम। सबसे पहले इनको सोल्व करते हैं। कोसिकेंट 90, 90 पे चेंज होगा, कोसिकेंट किसमें चेंज होगा, सीकेंट में। 90 प्लस सेकंड में कोसिकेंट पॉजिटिव, तो ये प्लस का secant theta plus cot of 90 plus theta, 90 पे चेंज होगा, कोट किसमें चेंज होगा, टेंजेंट में। 90 प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में टेंजेंट क्या होता, सेकंड में कोट क्या होता है, नेगेटिव, तो माइनस का साइन लगेगा, माइनस टेंजेंट थीटा अपॉन 90 पे चेंज, कोसिकेंट किसमें चेंज हो जाएगा, सीकेंट में। 90 माइनस फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, तो यह आ जाएगा सीकेंट थीटा। टेंजेंट 180, 180 पे टेंजेंट 180 पे नो चेंज, ये क्या होगा, टेंजेंट का क्या रहेगा, टेंजेंट, तो ये आ जाएगा टेंजेंट। 180 माइनस 180 में से कुछ माइनस करेंगे तो सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में टेंजेंट क्या होता है, नेगेटिव, तो ये minus tangent theta plus tangent of 180 plus theta, तो टेंजेंट ऑफ 180 पे नो चेंज, टेंजेंट का टेंजेंट 180 प्लस थर्ड क्वाड्रेंट में टेंजेंट पॉजिटिव, तो ये आ जाएगा tangent theta plus secant of 180 minus theta, 180 पे no change, secant 180 minus second quadrant में सीकेंट नेगेटिव, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा secant theta upon tangent 360 पे नो चेंज, टेंजेंट का टेंजेंट 360 प्लस 360 में प्लस करेंगे, फर्स्ट में ऑल पॉजिटिव, तो tangent theta. Secant of minus theta क्या होता है, सीकेंट थीटा ही होता है, तो ये क्या रहेगा, माइनस सीकेंट थीटा। देखो दोनों सेम वैल्यू है, ये भी कट कैंसिल हो जाएंगी, ये भी कैंसिल, क्या आ जाएगा ये वन प्लस वन, ये आ जाएगा टू के इक्वल। यही थी हमारी राइट हैंड साइड। देखो अब इसका थर्ड पार्ट करते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन का थर्ड पार्ट क्या दे रखा हमें, लेफ्ट हैंड साइड दे रखी है, इसको हमें वन के इक्वल प्रूव करना। तो देखो कैसे करेंगे हम नाइन्थ क्वेश्चन का थर्ड पार्ट। क्या दे रखा हमें, three cos of pi by three secant of pi by three minus four sine of five pi by six tangent of pi by four. इस वैल्यू को सोल्व करना, हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहे हैं, इसको राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करेंगे। Three multiply cos pi by three, cos sixty, cos sixty की वैल्यू क्या होती है one by two multiply secant sixty, secant sixty की वैल्यू क्या होगी two minus four multiply Sine five pi by six, तो फाइव पाई बाई सिक्स को हम कैसे लिखेंगे, पहले तो sine of pi minus pi by six, pi में से पाई बाई सिक्स माइनस करेंगे क्या आएगा five pi by six into tangent pi by four की वैल्यू क्या होती है वन, तो ये आ जाएगा टू से two cancel, three minus four multiply sine pi पे नो चेंज, तो साइन का क्या रहेगा साइन, पाई में से माइनस करेंगे कुछ सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, तो ये आ जाएगा sine pi by six, three minus four multiply sine pi by six की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू, टू से इसको कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री माइनस टू, तो किसके इक्वल आ जाएगा वन के इक्वल। यही हमें प्रूव करना था, यही थी हमारी राइट हैंड साइड। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है वो हमें क्या दे रखा है, देखो क्या करना है, solve for x the following equation, in equations को हमें एक्स के लिए सोल्व करना। तो देखो कैसे करेंगे हम इनको। देखो फर्स्ट पार्ट हमें दे रखा है secant of ninety plus A plus x sine A tangent of ninety plus A is equal to हमें ये दे रखा है कोस ऑफ नाइन्टी प्लस ए के। तो इनको सोल्व करेंगे। देखो पहले सीकेंट नाइन्टी, नाइन्टी पे चेंज होगा, सीकेंट किस में चेंज होगा कोसिकेंट में, तो नाइन्टी प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में सीकेंट नेगेटिव तो minus cosecant A plus x sine A tangent ninety, ninety पे टेंजेंट चेंज होगा, टेंजेंट किस में चेंज होगा कोट में, नाइन्टी प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में टेंजेंट क्या होता है नेगेटिव, तो ये आ जाएगा minus cot A is equal to cos ninety, ninety पे चेंज, कोस किस में चेंज हो जाएगा साइन में, नाइन्टी प्लस नाइन्टी में कुछ ऐड करेंगे, सेकंड क्वाड्रेंट में कोस क्या होता है नेगेटिव, तो ये आएगा माइनस साइन ए, तो माइनस कोसिकेंट ए है, कोसिकेंट को क्या लिख देंगे हम one by sine A plus x sine A into cot A को हम क्या लिख देंगे minus cos A by sine A, ठीक है। कोट क्या होता है cos by sine is equal to क्या है ये माइनस साइन ए। इनको सोल्व करेंगे तो ये minus one by sine A, sine से साइन कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा यहाँ से minus x cos A is equal to आ जाएगा ये माइनस साइन ए, ठीक है। अब देखो दोनों साइड से माइनस कॉमन लेके कैंसिल भी कर सकते हैं, तो ये बचेगा one by sine A plus x cos A is equal to sine A. ये वैल्यू उस साइड जाके माइनस हो जाएगी, तो ये आ जाएगा x cos A is equal to sine A minus one by sine A. दोनों का एलसीएम लेंगे, इन दोनों का क्या एलसीएम आ जाएगा साइन ए, साइन की साइन से मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा साइन स्क्वायर ए।
माइनस वन। तो one minus sine square A किसके इक्वल होता है, कोस स्क्वायर ए के, और sine square A minus one किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस कोस स्क्वायर ए के। तो ये आ जाएगा x cos A is equal to minus cos square A upon sine A. ये कोस ए इधर डिवाइड में आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, minus cos square A upon sine A into cos A. एक कोस से एक cos cancel, cos by sine क्या आ जाएगा, कोट, तो ये आ जाएगा माइनस कोट ए, ये एक्स की वैल्यू आ जाएगी। देखो अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमें क्या करना है, टेंथ क्वेश्चन का सेकंड पार्ट हमें दे रखा है x cot of 90 plus theta plus tangent of 90 plus theta into sine theta plus cosecant of 90 plus theta, ये दे रखा हमें जीरो के इक्वल। तो इसको सोल्व करते हैं। देखो सबसे पहले इनको सोल्व करते हैं, तो x कोट 90 प्लस 90 पे चेंज होगा, कोट किसमें चेंज होगा, टेंजेंट में। 90 में कुछ ऐड करेंगे तो सेकंड क्वाड्रेंट में कोट क्या होता है, नेगेटिव, तो माइनस टेंजेंट क्या आ जाएगा, थीटा। टेंजेंट 90 प्लस 90 पे चेंज होगा, टेंजेंट किसमें चेंज होगा, कोट में। 90 में ऐड करेंगे सेकंड क्वाड्रेंट में टेंजेंट क्या होता है, नेगेटिव, तो ये आ जाएगा minus cot theta into sine theta plus cosecant 90, 90 पे क्या होगा चेंज, कोसिकेंट किसमें चेंज होगा, सीकेंट में। 90 प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में कोसिकेंट पॉजिटिव होता है तो ये प्लस का सीकेंट थीटा आएगा इज इक्वल टू जीरो। इनको अब चेंज करते हैं, टेंजेंट को किसमें चेंज कर लेंगे, sine theta by cos theta minus cot theta को क्या लिखेंगे, cos theta by sine theta into sine theta plus secant को क्या लिखेंगे, one by cos theta is equal to zero. अब ये बन जाएगा, देखो इधर साइन से साइन कैंसिल, ये यहाँ से क्या आ जाएगा minus x sine theta by cos theta, यहाँ से वैल्यू बचेगी ये minus cos theta plus one by cos theta is equal to zero. इन दोनों वैल्यू को हम उधर लेके जाते हैं तो ये क्या आ जाएगा minus x sine theta upon cos theta is equal to, ये उधर जाके प्लस हो जाएगा कोस थीटा, ये minus one by cos theta, तो ये आ जाएगा minus x sine theta upon cos theta is equal to cos theta LCM लेंगे, कोस की कोस से मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा cos square theta minus one, cos square theta minus one किसके इक्वल होगा, साइन स्क्वायर थीटा के, तो ये minus x sine theta by cos theta is equal to ये आ जाएगा minus sine square theta upon cos theta, sine theta नीचे डिवाइड में कोस ऊपर मल्टीप्लाई में, और माइनस से माइनस कैंसिल, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी sine square theta by Cos theta into cos theta ऊपर और साइन थीटा नीचे डिवाइड में, कोस से कोस कैंसिल, एक साइन से एक साइन, तो x की वैल्यू आ जाएगी क्या हमारी साइन थीटा, ये आ जाएगी x की वैल्यू।